हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि DNS या डोमेन नेम सिस्टम्स में टाइप्स ऑफ सर्वर्स के बारे में। DNS या डोमेन नेम सिस्टम दो मेन टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक है अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स, जिसमें दो और टाइप के DNS सर्वर्स होते हैं, primary and secondary DNS server. इसी तरीके से दूसरा जो टाइप है DNS सर्वर्स का, वो नॉन अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स कहलाता है और इसे कैशे ओनली DNS सर्वर भी कहा जाता है। चलिए DNS के इन सर्वर टाइप्स को हम एक एनिमेशन से समझते हैं। जब भी कोई क्लाइंट किसी DNS सर्वर को कोई क्वेरी सेंड करता है, जैसे ये क्लाइंट www.cisco.com का आईपी एड्रेस जानना चाहता है, इस आईपी एड्रेस की इंफॉर्मेशन DNS सर्वर के पास खुद भी हो सकती है या ये DNS सर्वर इस इंफॉर्मेशन के लिए किसी और DNS सर्वर को भी क्वेरी कर सकता है। और अगर ये इंफॉर्मेशन DNS के खुद के पास है तो ये इंफॉर्मेशन भी दो जगह पे हो सकती है, या तो ये उसके DNS कैशे में हो सकती है। DNS कैशे में ये इंफॉर्मेशन तब होती है जब DNS सर्वर ने पहले क्वेरी को रिजॉल्व किया हो और वो वैल्यू या रिकॉर्ड अभी टाइम आउट ना हुआ हो, तो उस केस में ये रिकॉर्ड DNS के कैशे में होता है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये रिकॉर्ड DNS के पास रखे हुए उस डेटाबेस में हो जिसे DNS डेटाबेस कहा जाता है, यानी कि इस www.cisco.com की इंफॉर्मेशन के लिए DNS सर्वर को किसी और DNS सर्वर के पास जाने की जरूरत नहीं है और ये इंफॉर्मेशन या रिकॉर्ड उसके खुद के डेटाबेस में एंटर हुआ हुआ है और ये DNS सर्वर इस क्वेरी का आंसर अपने खुद के डेटाबेस से ही दे देता है। तो इस केस में इस DNS सर्वर को अथॉरिटेटिव DNS सर्वर कहा जाता है। अथॉरिटेटिव से ही आपको आइडिया लग रहा होगा, अथॉरिटी से कुछ रिलेटेड है, यानी कि इस सर्वर के पास इस रिकॉर्ड का डेटा इसके डेटाबेस में प्रेजेंट है। लेकिन दूसरे केस में अगर हम ये मानते हैं कि इस DNS सर्वर के पास कोई DNS डेटाबेस नहीं है और ये DNS सर्वर क्वेरी का आंसर किसी दूसरे DNS सर्वर को क्वेरी करके या फिर अपने DNS कैशे में से देख के देता है, तो उस केस में ये सर्वर नॉन अथॉरिटेटिव सर्वर कहलाता है। इस टाइप के servers cache only DNS server भी होते हैं जो कि अपने DNS कैशे के अकॉर्डिंग क्वेरीज को रिजॉल्व करते हैं। आपको ऐसे DNS सर्वर्स भी देखने को मिलेंगे जो अथॉरिटेटिव होते हैं, यानी कि वो कुछ रिकॉर्ड्स या कुछ डेटाबेस के लिए या कुछ जोन्स के लिए अथॉरिटेटिव होते हैं, यानी कि कुछ जोन्स की इंफॉर्मेशन उनके डेटाबेस में होती है और कुछ को वो किसी और सर्वर को क्वेरी करके रिजॉल्व करते हैं। तो उस केस में अथॉरिटेटिव सर्वर्स भी कैश सर्वर्स की तरह एक्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें इस बात का भी ध्यान रखना है। चलिए अब हम DNS server types को उस क्वेरी के अकॉर्डिंग देखते हैं जो हमने लास्ट वीडियो में देखी थी, यानी कि हमारा क्लाइंट एक क्वेरी कर रहा था www.google.com के लिए। अगर आपको ये एनिमेशन समझ ना आ रही हो तो आप इस वीडियो सीरीज का लास्ट वीडियो देख सकते हैं। तो अगर हम इस क्वेरी के अकॉर्डिंग DNS server types की बात करें तो यहाँ पे ये दोनों servers non authoritative DNS servers हैं, यानी कि www.google.com की इंफॉर्मेशन इनके खुद के डेटाबेस में या खुद के रिकॉर्ड में नहीं है।
और इसी तरीके से अगर हम google.com DNS server की बात करें तो इस DNS server के पास google.com डोमेन का डेटाबेस है और उसमें से इस DNS server ने www.google.com का आईपी एड्रेस प्रोवाइड किया है। तो इस केस में google.com का DNS server authoritative DNS server कहलाएगा। चलिए अब जरा authoritative DNS server के टाइप्स के बारे में जान लें, जिनमें से दो टाइप्स हैं, पहला है प्राइमरी और दूसरा secondary. Primary DNS server DNS database की रीड राइट कॉपी रखता है, यानी कि एक ऐसा सर्वर जिसमें आप नए DNS रिकॉर्ड्स को ऐड कर सकते हैं और पुरानों को एडिट कर सकते हैं। network में फॉल्ट टॉलरेंस और रिडंडेंसी के लिए, यानी कि अगर ये सर्वर फेल हो जाए तो दूसरा सर्वर भी आपके network में हो, उसके लिए आप अपने network में मल्टीपल सर्वर्स को इंस्टॉल कर सकते हैं और इन सर्वर्स के ऊपर भी आप रीड राइट कॉपी रख सकते हैं। तो अगर आपका एक DNS सर्वर फेल हो जाए तो दूसरा उसकी एब्सेंस में सर्विस प्रोवाइड करता रहे। अब आपकी कभी-कभी ऐसी रिक्वायरमेंट भी होती है कि आप नहीं चाहते कि बहुत सारी जगह से DNS डेटाबेस की कॉपीज को राइट किया जा सके, यानी कि उसमें नई इंफॉर्मेशन ऐड की जा सके और पुरानी को एडिट किया जा सके। तो उस केस में आप DNS का सेकेंडरी DNS सर्वर इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें रखी हुई कॉपी सिर्फ रीड ओनली कॉपी होती है DNS डेटाबेस की, यानी कि इसमें आप कोई नया रिकॉर्ड नहीं ऐड कर सकते और ना ही पुराने रिकॉर्ड्स को एडिट कर सकते हैं, और ये अपनी सारी की सारी इंफॉर्मेशन प्राइमरी DNS सर्वर से ऑब्टेन करती है। इन दोनों सर्वर्स के बीच में जो रिलेशनशिप है उसे मास्टर स्लेव रिलेशनशिप भी कहा जाता है, जहां पे primary DNS server as a master act करते हैं और secondary DNS server as a slave act करते हैं। यहाँ पे मैं एक बात आपको और बता दूं कि कभी-कभी ऐसा सिनेरियो भी होता है कि सेकेंडरी DNS सर्वर किसी और सेकेंडरी DNS सर्वर से डेटा की कॉपी हासिल करता है, तो उस केस में दोनों ही सर्वर्स बेशक से रीड ओनली कॉपी रख रहे हैं, लेकिन क्योंकि एक सेकेंडरी सर्वर ने दूसरे सेकेंडरी सर्वर को DNS की कॉपी प्रोवाइड की है, तो उस केस में पहले वाला DNS server as a master act करता है और दूसरे वाला एज अ स्लेव। और जो मास्टर DNS यहाँ पे एक्ट कर रहा है, यानी कि जो सेकेंडरी DNS सर्वर है पहले वाला, वो अपनी कॉपी किसी प्राइमरी DNS सर्वर से ऑब्टेन करता है। क्वेश्चन टाइम। चलिए अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, आप मुझे बताएं हम उस DNS सर्वर को क्या कहते हैं जो अपने पास read write copy of DNS database रखता है। आपकी ऑप्शंस हैं A cache only server, B primary DNS server या फिर सी सेकेंडरी DNS सर्वर। आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। तो इस वीडियो में हमने DNS के सर्वर टाइप्स के बारे में जाना। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.